तो चलो इस कोश्चन में क्या बोलता है बचो देखते हैं इस कोश्चन में बोल रहा है कि यह एंसर दे दिया है कि यह परफेक्ट स्कॉयर नहीं है लेकिन आपको रिजन देना है तब आपको मैंने अल्रेडी इंटुड़क्शन पार्ट में बताया है कि क्या प्रफेक्ट स्कॉयर का और कौन सा प्रफेक्ट स्कॉयर का नहीं होता है आप वीडियो नहीं देखे हो तो जरूर से जाके देख लो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा तो अब हम लोग थोड़ा सा ब्रीफ में डिसकसन कर लेते हैं हम लोग यहां पर जितना भी कोश्चन है यह जो भी नंबर दिया है वह परफेक्ट स्कॉ दे नमबर र si a a dólares तो हम यहां देखते हैं डू इन तो परक्ट स्क्वर है नहीं क्योंकि टू से इंहे है ट्री यह अब्ल Sexual ड़े भी नहीं है Cab Gary 8 ये भी नहीं है क्योंकि हमने क्या बोला भी वैसा नंबर जो 2 से 3 से और 7 से और 8 के साथ इंड होता हो वह perfect square नहीं हो सकता तो first reason यहां पे लिक लो reason 1 reason the number the number ends with 237 and 8 are never perfect square ठीक है यह यह पहला reason हो गया आप दूसरा देखो यहां पर दूसरा कॉन-कॉन सा बच गया यह 64000 यह टू यह यहां भी तो यह इंडूर है भाई टू से बोलना है ना अच्छा कैमरे के उस पार हो ठीक है है यह आप कॉन सा बच गया यह बच गया 64000 अब आपको पता होना चाहिए ऐसा नंबर जो और नंबर के जीरो के साथ इंड होता हो वो हमारा कभी भी परफेक्ट नंबर नहीं हो सकता ठीक है फिर से ध्यान देना वैसा नंबर जो और नंबर जीरो के साथ इंड होता हो वो कभी भी हमारा परफेक्ट स्क्वाइर नंबर नहीं हो सकता तो अब हमारा दूसरा रिजन यहाँ पर देखो 64 000 यह 000 मतलब odd number of 0 के साथ इंड हो रहा है अगर even number 20 होता तो हमारा यह perfect square number होता लेकिन यह 000 है मतलब यह odd number 0 है 30 50 70 10 यह सब odd number of 0 है तो यह हमारा perfect square नहीं हो सकता तो देखो दाव यहां पर हमारा हम लोग दूसरा रिखेंगे दिन नंबर दिन नंबर इंस वीट और नंबर आफ और नंबर आफ और नंबर आफ जी रोस और नेवर perfect square clear तो according to second reason यह भी हमारा perfect square नहीं यह भी नहीं यह भी नहीं ठीक है समझा गया दो कर लो अगर मैं फास जा रहा हूं तो आप हमें कमेंडर के बता सकते हो सर्थ धीरे पढ़ाई है ठीक है थैंक्यू